नमस्ते आमी जी कैसे हैं नमस्ते जैशी राम एकदम बढ़ी हारी हन्त आप कैसे हो बस बढ़िया पुने स्वागत आपका वाद स्टूडियो में और दिल्ली में पिछली बार जैसे आपने कहा था काफी गालियां पड़ी बट काफी प्रशंसा भी हुई तो अच्छा हुआ लेकिन अभी जो हम बात करेंगे वो नित्यमनंद मिश्रा जी है जो उन्होंने कहा कि विकास दिव्यकीर्ती कांड क्योंकि रामायन है तो कांड होगा तो उसमें उन्होंने जो पुरा कॉंट्रोवर्सी चल रहा है विकास दिव्यकीर्ती एक UPSC कोचिंग सेंटर चलाते है और एक क्लास में जो पुरानी क्लिप है 2019 की उसमें जो वाइरल हो रही है उसमें उन्होंने कहा कि वो उत्रकांड की बात कर रहे थे कि जब युद्ध हो जाता है समाफ्थ हो जाता है राम जी जी जाते है रावन का वद्ध हो जाता है उसके बाद ये बात आती है कि जब सी लाज बचाने के लिए किया है, तो उसके बाद फिर उन्होंने एक और बात कही कि वो खेर महाभारत से है, ये बाद में पता चला, वो उत्रकांड का हिस्सा नहीं है, जो उन्होंने कहा कि उन्होंने comparison किया, कि तुम मेरे लिए वैसे ही हो, जैसे कुत्ते द्वारा चाटे कि माता सीता की, उसमें क्या context है, क्या इसको पहले बात कर ले तो उसके बाद फिर एक और incident है, एक और वीडियो क्लिप है, उसके बारे में बात करेंगे, तो पहले ये जो conversation है कि युद्ध के बाद उन्होंने क्या कहा, क्या उन्होंने कहा कि तुम्हारे लिए नहीं किया है और वो कहा तो किस context में कहा, उसके बारे में थोड़ा बताईए विस्तार से, अचा सबसे पहले तो ये उत्तर कांड में नहीं है, ये युद्ध कांड में है, युद्ध कांड की ये बात है, और क्या उन्होंने ऐसे कहा, सीता जी जब आई उनके पास, तब क्या उन्होंने कहा, परन्तु ये उन्होंने क्यों कहा, ये समझना आवर्शक है, और इसके विशय में हमारी जो पहले भी बात हुई थी, तब श्रीराम और सीता जी का जो संबंध है, जो प्रेम है, उसके विशय में हमने चर्चा की थी, कि मतलब अत्यंत प्रेम है कितनी बार उन्होंने क वर्ष थे और उसके बाद जो वीरह का वर्ष था तभी जो प्रेम उनका वो 13 वर्ष में था और 14 वर्ष में जब वीरह हुआ तब श्री राम जी की जो हालत थी इस पर भी हमने चर्चा की है तो मैं वापस नहीं कहूंगी तो उनके बीच का प्रेम संबंध तो एकदम क्या कह मतलब बन आफ दो ऐसा तो देखने में भी नहीं आता उतना उनका गाढ संबंध एक ऐसे समय में जहां पे बहु विवा बहुत प्रचलित था और राजाओं में खासकर उनके पिताजी की भी तो तीन पत्मियां थी है ना तो उस समय उन्होंने इन फैक देखे तो अंत तक एक पत्नी व्रता ही उनका रहा वो चाहते तो विवाह कर सकते थे पर उन्होंने कभी नहीं किया तो ये भी एक टेस्टमेट वो कहते है ना कि उनका सीता जी के प्रती कितना प्रेम था तो अच्छा पर फिर भी उन्होंने ऐसा कहा तो ऐसा क्यों कहा तो इसके लिए ना हमे कांटेक्स समझना होगा कि हुआ क्या वो सही में इतने निष्ठूर हो गए थे तो जब पहली बार वो जब युद्ध हो जाता है और सीटा जी को लाने की बाद होती है तो हनुमान जी से कहते हैं कि आप जाओ और सीटा जी हो कि अब युद्ध हो चुका रावन की का बद हो अब आप क्या करना जाते हो तो हनुमान जी सीटा जी के पास जाते है और इंसे पूछते हैं कि अब ऐसा हो गया है अब आप क्या करना जाते हो तो सीटा जी कहते हैं कि मुझे बस श्री राम से मिलना है तो यही बात हनुमान जी आकर कहते हैं तब यह बात कहते हैं तब वा युद्धकान के 114 सर्ग में पांचवाश लोग है आगच्छत सहसा ध्यानम आसीद भाश्प परिलुपतता उनकी आखे जो है वो उसमें आसू भराए अगर वो इतने निष्ठुर होते तो सीता जी की बात सुनकर कि मुझे आपसे मिलना है तो उनके मन में आसू क्यों फरात अच्छा जब वो अच्छा उसका मतलब उनके मन में भाव तो है पर कुछ तो बात है जो उनको उनकी मन में चल रही है जो उनको तकलीव दे रही है और वो बात आगे चलकर वही कहते हैं कि अपवाद भयो कि लोगों में अपवाद हो जाए इस भय से उनको यह पता था कि थोड़ा मिश्टूर होना है, तब ये बात कहते हैं, क्यों ये बात कहते हैं वो, क्योंकि वो actually Sita ji को provoke कर रहे हैं, ताकि लोग जो है उनके आसपास, वो जान पाए कि Sita ji का व्यक्तित्व है, वो कितना पवित्र है, कितना महान है, ये सब लोग देख बाए, इसके लिए उन्होंने आसे कहा है, अच्छा, दूसरी बात ना, जो मैंने बाखी टॉक्स में भी कही नहीं है, कि अगर रावन का हम व्यक्तित्व देखे, तो रावन, Sita ji कोई पहली स्त्री तो थी नहीं जिन का उन्होंने अफरंट किया था, उन्होंने फिर इवेंशली देखे गविन तो इम, ये उल्लेक भी आता है, कि वो मान जाते हैं, कि चलो ठीक है, अब यही हमारे स्वामी है, ठीक है, तो उन्होंने उस तरीके से मान भी गई है, और रावन का भी व्यक्तित्व ऐसा तो नह कोई नहीं जानता, तो ये प्रश्न उठना सिता जी के व्यक्तित्व पे ये तो होता ही था, ये समझ चुके थे श्री राम जी, इसलिए उन्होंने सिता जी स्वयम लोगों के बीच अपना पवित्र जो उनका व्यक्तित्व है, वो बहार उनका आए, इसलिए उन्होंने य तक stru जलाइए, और मैं इसमें परवेश करूओंगी, और सब को ये, अग्नी को साक्ष मान कर, अग्नी साक्षी है कि मेरा ब्यक्तिफ कैसा है, मेरा मन पैसा है, और वो पूरा एपिसोड हम जानते हैं, अग्नी परवेशवाला होता है, तब स्रीराम जी स्वयम कहते है कि मुझे तो कभी शंका थी ही नहीं, मुझे तो पता था कि सीता जी एकड़ मन हमेशा मुझ में ही रहता है, और अनन्य रिदयाम, एकड़ शुध रिदयावाला जो मुझसे कभी अलग ही नहीं हुआ है, तो केहते हैं जैसे सूरे से प्रभाnın, इस सूरे से प्रभा, छो उसस मेरे से बाब है, वो एलग नहीं हो सकती उसे अर उस से तो वैसे भी रावन कुछ नहीं कर सकता था क्यो वो तो अभने तेहसे सूरक्षित थी पर लोगों के लिए यह गॉजने अवश्य था इसलिए, ता प्रत्यार्थम तु लोका नाम त्रयानाम सत्यसंष्रय अह, उपेक्षे चापि वैदेहिं प्रविशंती हुताशनम, मैंने उसकी जब वो एंटर कर रही थी, वो प्रवेश कर रही थी वैदेहिं, तब मैंने उसकी उपेक्षा की, क्यों? प्रत्यार्थम, ताकि लोगों को लोगों को एविडेंस मिल जाए कि Sita ji का जो व्यक्तित्व है वो एकदम पवित्र है और मेरे सिवाए उन्होंने किसी और के विशय में कभी सोचा ही नहीं है तो वैसे देखा जाये तो Shri Ram ko Sita ji के व्यक्तित्व की ही फिकर थी की ही चिंता थी जिसके कारण उन्होंने यह किय और जैसे मैंने दूसरे इसमें भी कहा था Sita ji का अगर आप देखे तो Hanuman ji ने उनको देख लिया था जब अशोग वातिका में थी और Hanuman ji कहते है कि आप मेरे साथ चलो Sita ji तभी उनके साथ नहीं जाती है क्योंकि वो कहते है कि नहीं अगर मैं तुम्हारे साथ आई अगर त मैं बिलकुल भी ये ये मैं नहीं सहन कर सकती इसलिए मैं आपके साथ नहीं चलोगी आप स्री राम को कहो कि आई यहां पर रावन को हराए रावन का वद्ध करे और मुझे मुझे मुक्त कर लिकर जाए अब हम एक तरफ लगता है कि अच्छा सिता जी को परीक्षा लेने प परन्तु देखा जाए तो सौ योजन का पुल बांध कर उनके पास वैसे देखा जाए तो सेना बड़ी थी ऐसा तो नहीं था और सिता जी को तो पता भी नहीं था कि वानर सेना जो है वो है कैसी है फिर भी शी वांटेट की श्री राम स्वयम आए अपने शौरे का परिचा तो यह सबसी देखा जाए तो एक तरीके। श्री राम युब लिए। यह तो बिलकुल और पाने की परिक्सक भी है हाँ और सीता जी को भी कि श्री राम पर कोई कलंक नगा उथाया उन लगे उन पर कोई यूः न उखाये वही चिंता जो तो श्री राम की है इसलिए यह उन दोनों के बीच जो प्रेम है वो ऐसे हो जाता है जैसे पहले था, सिता जी ने कभी यह नहीं कहा कि मुझको कैसे ऐसे तुमने प्रशन पूछ लिये ऐसा कभी नहीं हुआ वो भी समझती थी श्री राम दे ऐसा क्यों किया और श्री राम भी समझती थे अनुमान जी के साथ आज आती तो युद्ध नहीं होता बात तो सही है पर उन्होंने भी ऐसा इसलिए नहीं किया क्योंकि अपने पती पर कोई कलंक ना उठाए तो ये कहीं ने कहीं ये तो बहुत अच्छा आपने बोला कि सीता जी ने भी राम जी की परिक्षा ली है उस वहां पर हनुमान जी के साथ ना जाके तो ये तो बहुत अच्छा है और ऐसे नहीं कि उनको विश्वास नहीं था, उनको तो विश्वास था, जैसे श्री राम को भी विश्वास था, वैसे सीता जी को भी विश्वास था, पर लोग कोई उंगली ना उठाए, जो लोक अपवाद का भय, जो श्री राम को था, वही सीता जी को भी तो था, तो लक क्लिप काट के आप तीन गंटे में से पैंतालिस सेकंड का क्लिप काट के आप वाइरल करते हैं जो कॉंटेक्स सेटिंग नहीं करते हैं तो एक तरीके से वही हो रहा है यहां पे भी कि आप एक वर्स को लेके आप उसको दिखाते हैं कि यह बोला है और बलकि आप पिछली वा वीडियो है विकास देवे कीरती जी ने ये कहा है कि जब शंबूक का वद होता है तो पूरे राज्ये में ये बात चल रही है कि कौन है जो यहां पर चीजे हो रही है जो लोगों मर रहे हैं तो उसका कारण क्या है तो शायद कोई जिसको यह वर्शिप नहीं करना चाहिए व एक शंबूक है जो बोला जा रहा है जो दलित वर्ड यूस हो रहा है पता नहीं है कैसे वह हो रहा है बट चलो दलित वर्ड कब यूस किया है कि वह दलित थे इसलिए फिर वह जब बोलते हैं कि मैं पूजा कर यहां पर वह कर रहा हूं इसलिए जब वह दलित बोलते हैं य मैं क्या कर सकता हूं, जो उनके शब्थ हैं, तो ये बताइए कि ये शंबूक वद्ध जो है वो किस context में है और क्या reason है, कि उनको शुद्र होने की वज़े से, दलित होने की वज़े जब उन्होंने बोला कि मैं शूद्र हूं इसलिए काटा सर या फिर कोई और कारण है सबसे पहले तो ना मैं धिवकृति जी का धन्यवाद भी कहना चाहूंगी ये जो भी कारण सर ये विशे आ रहे है तो इसकी कारण कियुकि ये विशे आते रहे हैं पर इन पे चर्चा होना भी आवश्च है अब इस पता होना आवश्च है कि इस कॉंटेक्स मी लिखा गया है तो ठीक है यह चर्चा हो रही है, अच्छा अब शम्भुकुवद की बात है, उसमें ऐसा है कि शम्भुकुवद उत्तर कंड में आता है. और जैसे पहले उमारी रमायन वाली जो चर्चा थी जब रमायन अंरावल पर हम कर रहे थे, तब हमने ये ये हमने डिसकास करा था कि उत्तरकांड जो है काफी सारे स्कॉलर्स जो है जो विद्वदगन है वो मानते है कि उत्तरकांड वादमी की रमायन का भाग नहीं है वो प्रक्षित है बाद में लिखा गया है उसी और एक दूसरा वर्ग है इस्पेशली जो ट्रेडिशनल स्कॉलर्स का वर्ग है उनका मानना है कि उत्तरकांड है और दोनों ही पक्षों के पास बहुत ही बहुत सारे कारण है जिसके कारण वो ये बात मानते हैं तो उस चर्चा में नहीं जा रही है रामायन अन्रावल में मैंने शंपुखवत पर बा कि नहीं है कि चर्चा नहीं है अब प्रशन यह है कि क्या अगर है तो भी इसी टाइसले मार दिया गया क्या ये बात है तो ये भी पूर्ण सतर है यह बीक्लियरिफाइ कर दू शायद मेर को भी पता नहीं कि Vikaas जी ने यह बोला है शायद Dalit बोला है या शूद्र बोला है कुझा उन्होंने भी शूदृ ही बोला है तो Dalit का मुझे यह नहीं पर मेरे खिल से बहुत लोग वोड़ाइ समझ रहे हैं विकास सर नहीं भी कहा हो, तो बहुत लोग उसे दलिथ ही सबचते हैं, पर दलिथ का तो कोई उलेक हमारे ग्रंथों में है ही नहीं, यह तो बहुत रिसेंट वर्ड है, तो इसका कॉंटेक्स किया है, ठीक है, इसमें भी ना, जब हम इतिहास पढ़ते हैं, जब हमारा हम किसी को लेबल कर रहे हैं कि यह जातिवादी है या यह स्त्री विरोधी है, तो वो एक प्रसंग को लेकर नहीं कर सकते हैं, अगर घड़ी बार बार उनके व्यवहार में वो बात आती है, कि वो स्त्रियों के साथ ऐसी करते हैं, तो हां हम कह सकते हैं कि वो स्त्री विरोध क्या है क्या वो केवल इतना कहते हैं कि मैं सुध्र हूं इसलिए उनका वद कया जाता है तो नहीं उसमें और दू बाते आती है तो होता सब जैसे एक जो पुत्रह है उसका देहांत हो जाता है बारातेरा बर्ष्श की तो यह सा कभी नहीं हुआ अगर राम राज्य का चीछ ज तो जब यह होता है तो वो उसके पिता की कहते हैं कि यहां पर कुछ तो ऐसा चल रहा है जो प्रकृति के विरोध में हो रहा है, कुछ ऐसा गडबड हो रहा है जो नहीं होना चाहिए तब श्री राम जी जाते हैं और वो देखते हैं कि एक मनुष्य जा वो उल्टा लटक कर बहुत ही दुरगश तपस्या कर रहा है तो वो उसे पूछते हैं कि आप कौन हो आप मुझे बताओ और आप इतनी तपस्या क्यों कर रहे हो इतनी कठिन तपस्या क्यों कर रहे हो अच्छा इसके बाद मैं पढ़ती हूं उसमें क्या लिखा है जो दो यह है क्योंकि यह हमा तितमह सरगह, 76th सरगहिक की है ये बात है, तस्य तद्वचनम शुट्वा, रामस्य अकलिष्ठ कर्मना, अवाक शीरह तथा भूतो वाक्यम एतत वाचह, तो तत्वचनम शुट्वा, राम जी के ये प्रशन सुनकर, उनके जो वचन सुनकर, जो अवाक शीरह, जो उपर से न स्थी थह, देवत्वम प्रार्थये राम स शरीरो महायशह, न मिथ्या अहम वदे, राम देव लोक जिगीक शयाह, शुद्रम मा विधी काकुस थह, शंभूखम नाम तह, तो ये कहा जाते हैं कि उन्होंने कहां कि मैं शुद्र हूँ और उनका गला कार दिया, नहीं उन्हो तो कहा, पर उसके साथ साथ कहा, देवत्वम प्रार्थये राम स शरीरो महायशह, न मिथ्या अहम वदे, राम देव लोक जिगी शयाह, देवत्वम प्रार्थये राम स शरीरो महायशह, न मिथ्या अहम वदे, राम देव लोक जिगी शयाह, देवत्वम प्रार्थये, मैं और वो कहते है कि मैं देवत्वम की प्रार्थना चाहता हूं, मैं देव बन जाना चाहता हूं, मैं सशरीर देव लोग भी जाना चाहता हूं, बिना मरे ही स्वर्ग को प्राप्ति के लिए वो तपस्या कर रहा है, और मैं जिगी शयाहा कि उसका मैं प्राप्त कर लूँ देव पुत्र जिसका दिहान्त हो गया थह जो शद अनकॉंशिस हो गया जो वह वापस जीवित हो जाता है अचा ये प्रसंग है आव इसको देख ते हैं पहली बात क्या रामायन में ही और शुद्रों की बात आई है जो तपस्या करते है अगर वो करते है तपस्या और उनको श्री बात वालमी की रामायन में बहुत ही क्लिरली लिखी हुई है, अगर वैश्य पिता और शुद्र माता है, तो उनके जो बच्चे है वो शुद्र काटिगरी में आएंगी, ठीक है, उनको तपस्वी कहा गया, कितनी बार श्रवन का जब नाम लेते हैं, तो तपस्वी कहा गया ह तो हम जानते हैं, वो भी तपस्वी थी, उनको तो किसी लुए नहीं मारा, Shri Ramji तो मिले थे उन से, तो उसका अर्थ wh incarn chaîne, शुछ तो एस तो और श्रवन का था वो सपरिवार अश्रम में ही रहते थे, तो तो केवल तपस्या करना तो कारण नहीं लग रहा कि आप देव नाम लो या तपस्या करो, उससे तो कोई बात नहीं है, अच्छा तो दूसरी बात आती है, तो क्या जिस प्रकार तपस्या हो रही थी, वो कारण हो सकता है क्या, तो उसका उदाहरण कोई हमें मिलता है कि और किसी ने अगर ऐसी कामना करी है, सशरीर देवत्वम प्राप्त करने की, तो उनके साथ क्या हुआ? जो पूरा नेचर के खिलाफ है, विरुद्ध है, एकदम, है ना, प्रकृति के नियम के विरुद्ध है, ये उदाहरण भी हमें वालमी की रामायान में ही मिलता है, तृषंकु नामक, श्री राम के ही एक, श्री राम के ही वं वो अपने जो, sorry, कुल गुरु है वशिष्ट जी, उनके पास जाते हैं और कहते हैं कि आप मेरे लिए यगन करिये, आप यगन करिये जिससे मुझे सरशरीर देवत्त्वम की प्रापती हो, वशिष्ट कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता, ये कामना भी आप मत करो, ये नहीं हो सकत और वो उनसे कहते हैं कि आप मेरे ये कामना पूर्न करिये, आप ऐसा यगन का अनुष्ठान करिये, सब को बुलाइए, जो भी और रिशिगन है, जिससे मुझे सरशरीर देवत्त्वम की प्रापती हो, तो वो जो वशिष्ट जी के पुत्र हैं, वो कहते हैं कि आपको आप भी मिश्त पुत्र हैं वो श्राप देदे तरशक को राज को श्राप देदे थें मिश्वा कु ड़म इस यजिवन को श्राप दे जे जांकी और फृर उसि अवस्था मे meant, वो भटक रहें कि अंकी बहे नंकी भेठ हो वो श्राप आप नहीं की बहें को सब और रहा होग मि तो उनकी विश्वा मित्र बने नहीं अब तक, वो कॉषिक ही है, कॉषिक जो उग्र तपस्या कर रहा है, तो उनसे भेठ होती है, तृ तृ पूछते है, आपकी ऐसी अवस्था कैसे हो गई महाराज, तो वो कहते हैं कि अच्छा ऐसे हुआ पूरा प्रसंग उनको सुनाते है और मुझे ऐसे श्राब दे दिया, अच्छा, अब उनकी तपस्या शुरो होती है, कुछ कुछ सिधी हासल होने लगिया उनको, तो वो सिधी हासल होने के कारण, वो कहते हैं, वो भले ही ना करें, मैं आपको कर दिखाऊंगा, और ऐसा कुछ है कि वो यगन, और क्यूंकि उ का अर्थ, यगन निश्वल हो गया था, ऐसा हो नहीं पाया, इसलिए और क्रोध में भरकर, विश्वा मित्र कहते हैं, ठीक है, आपने नहीं क्या कोई बात नहीं, मैं अलग से उनके लिए लोक बना दूँगा, ठीक है, उस सब इसमें नहीं जाते हैं, अच्छा, ये होने क अर्थ, वो जो है, उनको और तपस्या करनी पड़ती है, अविश्वा मित्र क्यूंकि उन्हों ने अपने काम-क्रोध लोब मोह पर ये कंट्रोल पाया नहीं है, इसलिए उनका वो जो तपस्या हो गया है, उनको वापस करनी पड़ रही है, ठीक है, इस ये कारंट सर, और अच्छल स्वर्ग लोग है, वो तो ऐसे भी नहीं मिलता, अच्छा, अब लोग कहेंगे उनको मारा क्यू नहीं, अच्छा, क्यूंकि वो स्वयम तो तपस्या नहीं कर रहे थे न, और वो तपस्या तो निष्वल हो गई थी, तो वो एक अलग चीज है, पर उसका अर्थ, स खटना को हमें कैसे लेना चाहिए, कि अगर ऐसी कोई काम ना करता है, जो प्रकृति के नियम के विरोध हो, तो और उसके कारण किसी और की मृत्यू हो जाए, तो फिर कुछ तो गढ़बढ है, अच्छा, अब और एक बाद इसमे लेते हैं, कि शंभूक, अगर हम शूद्र ये बात छोड़ दे, ठीक है, तो राजा का काम है, कि कोई भी क्रिबिनल हो, जिसके कारण किसी और जो इनसेंट है, उसको दुख पहुंचाओ, तो उसे दंड दे, ठीक है, तो अगर हम शूद्र है, क्या है, वो है, वो सब जाने दे, और सिंपल से ये बात देखे, कि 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 कारण किसी के बच्चे की मृत्य हो गई है, और उसका पूफ क्या कि उसे मारने के बाद हो जीवित भी हो गया, तो वो क्राइम है, उसको तो राजा को शाप, उसको तो राजा को दंड देना ही पड़ेगा, तो पहली बात तो, क्या केवल शंभूख, केवल तपस्या कर वह ऐसी तपस्या कर रहे थे जिसके जो प्रकृति के नियम के विरुद हो, क्या ऐसे को about की अधारन है कि प्रकृति के नियम के विरुद जो कोई चाहते हो उनको उनको भी इस तरीग का कुछ ना कुछ दंड मिला हो, तो मिला है। क्या उस समय शुद्रों और कोई तपस्या नहीं करते थे नहीं हमको उसके उदाहरन भी मिल जाते हैं अच्छा चौथी बात क्या श्री राम कभी केवल किसी की जाती को देखकर दंड देते थे अब बात यह है तो ब्रह्मा हत्या कि ब्रामनों को तो नहीं मारना चाहिए यह वे ख एक विड़ सम्रती में उल्लेक आता है रावन क्या था ब्रह्मान पिता थे उसके विश्रश्रवा जो थे वो ब्रह्मान थे पुलत से रशी के ग्रंसन पउत्र कम ब Natasya रशी के बेटे विश्रष्रस्रवा। विश्रषरस्रवा के बेटे इट सब्तर इश्यों में से एक आते हैं, बुलत से हैं, उनके पौत्र का वद कर दिया, तो क्या उनों ने ये सोचा किया रहे हैं, ये ब्रहमण है, इसको नहीं मार सकता, नहीं, उनको सबसे पहला पार्थ, जो विश्वा मित्र जी ने पढ़ाया था, जिसके विश्वा में पिश तो ये यही बात है, खेर ये आश्चरे वाली बात नहीं है, एक ऐसे समय में जहां पे हम जीवित हैं, जहां पे हम रह रहे हैं, इस समाज में जहां पे ये देखके पूरा डिसकुशन, डिबेट या वो इश्यू उठता है, कास्ट, विक्टिम की कास्ट देखके या परप क्योंकि हम ऐसे करहे हैं हम उनों भी ऐसे कि आखके अपनी शैनसेबिलिटीस को ऑज साधार यह हैं श्यूर冷 não की exact context क्या है वो भी बाहर आ रहा है तो लेकिन ये है ना कि जैसे विकास सर जैसे जो बुद्धिमान लोग है और इतने उनका मैंने बहुत lectures देखें काफी मतलब वो इतने nuance तरीके से वो बात करते हैं और ऐसे मतलब कभी भी वो ऐसे comments नहीं मारते हैं इस तरीके से लेकिन उन जै incident में कि आप एक verse उठा के वो नहीं कर सकते हो तो वो उनसे प्रार्थना है कि वो जब भी ऐसे करें और खेर वो तो मानते हैं कि मर्यादा पुरशोत्म श्री राम उन्होंने बोला भी है कि वो उनमें मानते हैं तो वो तभी मानते होंगे जब उन्होंने पढ़ा है वास्ता है कि उसके हिसाब से ही हमको पढ़ाना पड़ता है लेकिन मैं यह कह रहा हूं कि दिक्कत वहां पर है जो किरपा है वहां अठके हुई है जो यह बाद जो सवाल जैसे मैंने आप से discuss भी किया था एक सवाल जो नोंने भी बोला कि क्या आता है UPSC में कि जो आज का स्त्री वि करेंगे और उनका आज के जो इस त्री विमर्श है क्या है फैमिनिस्ट जो व्यूपॉइंट है या दलित विमर्श है जो पिछले पचास आठ सालों में जो हमारा वैल्यू सिस्टम जो बना है उसके हिसाब से आपको करना है यह एक मार्क्सिस्ट व्यू है ओफ लुकिंग करते हैं तो उसको कैसे देखेंगे स्त्री विमर्श के उपर ही बात कर लेते हैं यह जो स्त्री विमर्श की बात है अच्छी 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 अच्छ अगर हम शुरुवाद से देखें, काफी अनबायस के देखें, सबसे पहले कहकरी, अच्छा, कहकरी के विशह में कहा जाता है, उनको जो दो वर्दान दिये थे, क्यों दिये थे? क्योंकि उन्होंने दश्रत जी को का जीवन बचाया, अच्छा, उसका अर्था क्या कि वो भी युद्धा थी, युद्ध में जाती थी, कुछ तो उनको प्रशिक्षन मिला होगा, तभी ऐसी थी, ठीक है, तो ये हुआ था उनके साथ, मतलब उनको प्रशिक्षन भी मिला था, सब था, वो इतनी शूरवीर थी कि युद्ध में गई, दश्रत जी को बचाया वगर वग युद्ध में जाती थी, कहने पर राजा दश्रत ने जो निर्ने अपने प्रजा के साथ लिया था, उस पे पीछे हटकरा, अयोध्यावासी साहते थे, कि श्री राम राजा बने, और ये बात तो मतलब दश्रत ने श्वाम ने अचाया था, मेरा बेटा राजा बन जाए, अईसा नहीं था, दश्रत ने सब से पूछा था कि आपको क्यों लगता है, श्री राम ठीक है राजा बनने के लिए, अगर आप मानते हो कि वो ठीक है, तो ही उसे राजा बनाएंगे, नहीं तो नहीं, तो सबका ये मनतव्य था, एकमत सब थे, कि श्री राम जो राजा बन अच्छा बनाएंगे जाने की बात है, तो स्री राम जी ने कोई जबरदस्ती तो नहीं करे थी, कि नहीं मेरे साथ वन में चलो, तुम मेरी भारया हो, मैं जहां जाओगा, तुम है मेरे पीछे पीछे जलना है, चलो, ऐसी तो बात नहीं है, वो तो उल्टा कह रहे है कि मेरे पिताजी को तो यह नहीं मालूम था कि उनका जो जमातार है, जो उनके जमाई है, श्री राम, वो तो पुरुष के वेश में स्त्री है, क्योंकि वो कहते हो ना कि जीवन बहुत भयानक है वहां पर, तुम कैसे रहोगी, तो शी लाएं आपको तुम मेरी रक्षा करनी आप क्यों ऐसे बात करे हो, तो यह सब कहते हैं कि मैं आगे चलूंगी तुम पीछे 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 चाहते हैं, वो कहते हैं कि मैं आप चिंता मत करो, मैं आपके रस्ते को साफ करते जाओंगी, मैं किसी भी चीज की मांग नहीं करोंगी, मैं खुशी से रहोंगी, तो यह तो अवसी बात रही कोई स्क्री नहीं कर सकती, जिसको कोई आवाज नहीं प्रेस्टे यह उप्रेस्टे जो स्वयाम से कहा हैं कि आप प्रोकने वादे कौनों? मुझे बालो मेरा रोल क्या, मैं करूंगी? तब जब इवेंचली वो कहते हैं कि नहीं मुझे आना ही हैं तो श्री राम उसे कहते हैं कि मुझे तुम्हे दुख देकर स्वर्ग भी नहीं चाहिए वे तुम को दुख दें के तुम्हारा मत जाने बिना तुमको अरणयमे रहने को लगाओ ये मैं नहीं कर सकता अभी प्रायम अविग्नायर, अगर तुम नहीं चाहती तो मैं तुम को जवर्दस्ती वन मेनी टेचादे कर जा सकता, वो की पिक्निक तो थी नहीं, तो उसमें भी Sriram उनका मत मांगते है, अपना दिसिजन थोपते नहीं है, अच्छा उसके आगे तो भी डिसकाज की वो जो की हट थी, Sita ji की हट थी, लक्षमन को भागा देने की नहीं तुम जाओ, श्री राम जी को लाओ, ये भी जबर्दस्ती उनुने किया, लक्षमन को तो चाना नहीं था, फिर ये जो हुआ, वो हुआ, शूर्पनका, ये भी हम जानते है की शूर्पनका को ये था कि मैं श्री युद्ध हुआ, वो स्त्रीयों ही उस रस्ते पर ढखे लाना, श्री राम को, तो यहां पर सारे निरनाय श्री राम के जीवन के किसने लिए, स्त्रीयों ने तो लिए, तो ये तो रिवर्स मिसोजनी, अगर कोई कहता है तो हो गया, उसको आज के ओ कॉन्टेक्स में देख तो ये मतलब इसलिए कोई भी बात को, अच्छा ये स्त्री भेषी, ये तो कहीं बात आती नहीं है, ये सारे निरनाय वाल्मी की रामायन के तो स्त्रीयों ने लिए, जो कुछ हूआ वो स्त्रीयों अच्छा इसका भी यह है कि लोग कहते हैं कि अच्छाद कई कोई पता था कि रावन का यह होना है यह तो दाइबत था वो सब एक बात है को ऊचित लेते हैं क्या एक अच्छा जाए नहीं तुचित उपर करती है तो जब लक्षमन कहा था Jna कि मुझे वन में जाना है मुझे हा अपर एक मत अई क्योंकि यहाँ पर क्या होगा समित्रा मारे कोशनलिया उनका ध्यान कॉन्र कोन रखञें ॉपलरे तुम्हारा यहां विभ्रुयाद आर्या सहस्त्रम मद्य विधानपी यस्याह सहस्त्रम ग्रामाना संप्राप्तम उपजीविनम वो कहते हैं कौशल्यम आजो है न वो मेरे जैसे हजार लोगों को पाल पोस्ट सकती है भरन पोशन मेरे जैसे हजारों का कर सकती है इसक्या अधी दिस्याहा सहस्तरम ग्रामाराम संपरापत्तिम उपच्विविनम् उन्के अन।र उनके तो बालन पुछं में हजार गाञ हैं जहां से उनको नहां मुनलोड टेख यह कर्ती हैं वहाह का टाक्स पैस्ता से नम्हें उनको उनको मिलता है सुमित्रा माद भी वो ध्यान रख सकती। उनकी तु चंता करने जानी है और राम कहते हैं भातृ ठीक है, मैं लिट्रली ये नही कहते हैं, हुझ आखे है ठीक है, तो जानते हैं, थी इतना है। यह अग चीज है कि कहकी जी और कौशलयमा का क्या डायनामिक्स हा वो सब अग चीज है ठीक है परन्तु क्या वो इंडिपेंडेंट है financially हाँ as a Rani she is financially independent तो यह भी उनकी बात है अहल्या की बात तो हमने पिछली बार कही थी मतलब जो typical narration है कि उनको फसाया गया अर फसाइ मेंको पनिश किया गया और उसके बाद पत्थर बना दिया गया और Shri Ram giy ने उनको पाउलगया यह तो बात था ही नहें कर बात था उनको फसा यू नहीं ने अपने मन से अपने होशो हवास में कन संट दिया था क्योंकि उनको कुटूहल था देवराज कुतुहलाद, मथी चकार दूर मेधे, कि वो देवराज मुझको पसंद करते हैं, इस कुतुहल में, इसमें एक लापस अफ जज्जमेंट हो गया, वो मती थोड़ी से यह हो गई, क्योंकि देवराज मुझे पसंद करते हैं, तो उन्होंने अपने होशो हवास में कंसेंट दिया है, और जब पनिश्मेंट भी दोनों को मिला है, दंडवी, इंद्र को भी नपुसंद को मिला है, और इनको गौतम कहते हैं, कि नहीं तुम पश्चादा आप करो, उसके बाद में आउगा, तो जो वो पत्थर की बाती नहीं वो अश्रम में रहकर तपस्या करें, ताकि जो काम-क्रोध लोग मोह है, उस पर वो चंट्रोल पा सके, और जब उन्होंने ये पाया, तब पहली बार, जब श्री राम और लक्षमान को ले ले विश्वा मित्र जा रहे हैं, और श्री राम पूछते हैं कि इसका आश्रम है, तो विश्वा मित्र कहते हैं, जो मैंने अपने पिछली मार भी कहा था, कि यहां पे तपस्विनी एक रहती है, एक देव रूपिनी तपस्विनी यहां पर रहती है, आओ और उनके पैर छुओ, पादव जग्रहतव ऐसा है कि वो दोनों राम लक्षमन ने उनके पैर छुओे, उन्होंने अहल लाके पैर छुओे, क्योंकि वो देव रूपिनी तपस्विनी थी, ऐसा उनका जो व्यक्तित्व है उसके बारे में बताया गया, तो जब स्त्री विमर्ष की बात आती है, तब इस विमर्ष को आने की आवश्चक्ता है, जो गडबढ है वो प्रश्न में नहीं है, गडबढ है जो एक्सपेक्टेड उत्तर है, वही मैं कह रहा हूँ, कि जो चेक करने वाले हैं, अगर ये उत्तर आप लिखेंगे, तो आपको जीरो number मिलेंगे, क्यूंकि एक आणा कि वह थी है तो एक इस विक्टी मिोना चाहिए, यह जो एक बात हो गई है, इसमें स्त्री विमर्ष जो बात किया, ये रामायन की है, महाभारत की थोड़ी बात कर लेते हैं क्योंकि अभी तो रोज ऐसे ही बाते हो रही हैं तो क्या पता महाभारत पे पर प्रशन आ जाए यूपी असी में तो उसका उत्तर बताई अच्छा सा अच्छी महाभारत में ईसा है और जो महाभारत अनरावल की हमारी बात उतिशप अब तब शादी हुआ था पर पुस्तक में भी महाभारत अनरावल में मैंने भी स्थी चारेक्टर्स पर व्यकतित्वपर लिखा है विकोज क्या यह जानना आवश्य। एपिक्लिड़ी जब म कि अर्थाशास्त्र विशारद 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 मतलब नौटिक्स अडिनिंस्तरइशन अच्छ। वर कुछ कराया नहीं जाता था, तो यह कैसे हुआ, सिर्फ घरकाम करते थे, यह हमको लगता है, तो अर्थशास्त्र विशारत कैसे हो सकती है, छोटी छोटी बाते, छोटी छोटी बाते, इससे हमें पता चलता है कि कैसा रहा होगा, अच्छा, उसके बाद, जो सत्यवती कहानी सत्यवती कहानी महाभारत में आती है, सत्यवती कहते उनके पता कि तुम जाके अपने पती धूंड़ो, और वो स्वयम जाके सत्यवान को पसंद करती है, अच्छा, हमारे में स्वयम्वर की बात तो वैसे है, कि स्वयम स्त्री चुने उनका पती, यह एंपावर्मेंट यह सबसे बड़ी बात तो यह आपके जीवन का जो सबसे बड़ा निर्णय है वो आप स्वयम लो, तो यह बात तो है तो उसी इसमे सत्यवती भी स्वयम धूंती है, और उसकी बात यम्राज की साथ वो एक विद्वान की तरह समवाद करती है, यह कैसे हो सकता है अगर उनको श अगर उनको जानते हैं तो अलुपी जब अर्जुन को देखती है अचा कब देखती है वो जब बारावर्ष के वनवास पर अर्जुन निकल गए क्यों निकल गए क्यों कि युदिश्रा दॉपदी बैठे होता है तब वो उनके कक्ष में प्रवेश करते है इंद्रप्रस् अर्जुन को कहते हैं मत जाओ बट फिर भी जाते हैं और वो सबसे पहला पड़ा उनका हरिद्वार में तो हरिद्वार में वो गंगा जी में डुपकी लगाते हैं उलुपी उनको देखती है और एकदम ही पसंद कर लेती है वो कहता है कि लवाट फॉस्ट साइट तो शी कर्कली मुझे पालं करती है तो लुपी उन्से कहती है कि अपका दृपदी के कॉंटक्स में है मेरे कойंटेक्स में नीकिसी और स्ती क क 있어서 तो एक स्ट्री को संतुष्ट करने का पुन्य भी आपको मिलेगा। यह स्वयम एक स्ट्री एक स्ट्री एक्स्प्रेस करती है। और फिर वीनों की उनोंने साथ में वो रहे और इरावान नामकुन का पुत्र हुआ। यह स्ट्री एक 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 और भीम से कहते है कि मुझे आपसे विवा करना भीम कहते है मैं तो कुछ नहीं निरनाय ले सकता तुम मेरी मां से पूछो और हिडिमबा कुंती से पूछती है कि मैं आपके पुत्र से विवा करना चाहती हो और कुंती कहते है ठीक है तो यह भी हिडिमबा स्वाम केरी क्या इ द्रौपदी का और युधिष्ठर का जो समवाद होता है वन में, वनवास के टाइम पर उनके, वो इतना गहन और इतने सुन्दर वो समवाद है कि पढ़ने जैसे है, गीता में जैसे श्री कृष्णा अर्जुन को कर्मयोग का पाठ पढ़ाते हैं, वही बाते द्रौपदी इनसे करती है, दौपदी जो अर युदिश्धिर से कहती है और यु कहती है कि करतव यधतक करम, जो आपको करना है वो तो आपको करना ही है, पर ये भी मैं जानती हो कि Х cuad juast kan Hej वो केवल पुरुषार्त पर निपंद कर देपद्ध और वी चिह अब तर थे वो दैवत पर भी कर्ती है। भिर तब ये स्त्री तभी कर पाएगी ना जब उसने भी शास्त्र का अध्यायन किया हो तो ये कोई कुछ कहा नहीं जिसको कुछ कहा नहीं जिसको हमेशा जिसकी अभेला हुई आशिस्त्री तो कर नहीं सकती है अच्छा एक मेरे खाल से इस पर हमने चर्चा की थी पिस्ट्रेस में थोड़ा सा कह देती हूं एक दरौपदी सत्यभामा समवाद आता है वनवास के ताइम पर मेरे तो एक पती कृष्ण मेरे वश्मे नहीं रहाते तो उनको वश्मे रखने के लिए मैं क्या करो और दौपदी कहती है कि ऐसा कोई वशिकरन मंत्र नहीं होता पर मैं जब इंडरप्रस्त की रानी थी और मेरा जीवन कैसे था उस विशे में तुम्हें बताती हूं वो प लाखों की संख्या में अतिति हाएंगे उनका खाना पीना सब देखना उसके अलावा उन लाखों लोगों को संभालने के लिए दासदासियां सारे होंगे जो आपके काम करने आएंगे वो कहती उन सबको में नाम सहित हजारों में जो दासदासिया उनको नाम सहित जानती थ उन्होंने खाना काया कि भी नहीं, वो भी मैं ध्यान रखी थी, अच्छा, उसके बाद वो कहते है कि जब युधिष्ठर यातरा पर जाते थे, तो उनके साथ जो रत, घोड़े, हाथी, जो भी जाते थे, उस सब का कितने गए हैं, कितने आए हैं, ये सब का भी मैं ध्यान र क्या दोड़े हां राज जो जो पूरी राजीय ओ ट्रेजीरी जो, आय और व्याए, कितना इंकम है, कितना एंक्सेठर है, कितना एंदेशरह है, किया किवर मैं अकेर्षी ही जानती थी कितना आया हैं, कितना गया है, फिर वो आगी गहती।ै वो तो वरुनदेव जैसे था, कि वरुनदेव की समुधर में रतन होते हैं कभी खतम नहीं होते हैं। वह कहते है, एको अहमपी वेश मी अवेद मी कोशह वै जो पूरा fort is dedicate this into rest ुसकी पूरी चूरस्परेंसी भी केवल मुझे ही यह ही थी किसी भाई को भी नही यह비 यह स्थरी है वो जिसको हम के ते यह लो स्थरीदोष करते है इतनी transparences कभी किसको मिल सकती है गे ओ क्डाबल obt commitment जो कर सकती हो और जिस पे आप विश्वास कर पाऊ तो क्या ये अच्छा आप इस पर अगर स्थरी विमर्ष करेंगे तो आपका निश्कर्ष कुछ और ही निकलेगा ना पर हम ये प्रसंग कभी बात ही नहीं करते हैं एक प्रसंग कोई उठा लेंगे और उस पे चर्चा शुरू कर देंगे तो ये है UPSC के बच्चों के लिए एक अच्छा सा दस मिनिट का आंसर अगर महा भारत पर पूछा जाए लिख लीजिए ट्रांसलेट कर लीजिए जिस भी बाशा में आप देते हैं एक्जाम आमे जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका आप आए मिले हमसे और इस बात पर चर्चा की जो पूरे लाखों लोग जो इस पर बात कर रहे हैं आज उस पर बहुत क्लारिफिकेशन अब हो गया है मतलब टॉपिक से आगे बढ़के हो गया है अब तो इसके कॉंटेक्स पीछे का आगे का किस कॉंटेक्स में बोला दोनों इंसिडेंट और उसके बाद जो स्त्री विमर्श का है दलित विमर्श पर फिर कभी देख लेंगे आपको जाना भी है तो बहुत-बहुत धन्यवा Okay, thank you.